विज्ञान में कौन सा नियम मिश्रण के गुणों का पालन नहीं करता है? देखो आपको पता है अपने जो पेड बैच में केमिस्ट्री भी स्टार्ट हुई है, तीन दिन पहले ही मैंने आप लोगों को पढ़ाया है, तीन दिन पहले चार दिन पहले ही पढ़ाया था ना। बताओ क्या होगा इसका आंसर। देखो जैसे मिश्रण आप लोगों को बताया ना, मिश्रण किसको बोलते हो? क्या आप लोग इसको मिश्रण बोल सकते हो क्या? बताओ। देखो इसमें कैल्शियम भी है, कार्बन भी है, ऑक्सीजन भी है, क्या इसको मिश्रण बोल सकते हो? मिक्सचर नहीं बोल सकते। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि यहां पर ये कैल्शियम कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, आप इनको फिजिकली अलग नहीं कर सकते कि निकाल के ऑक्सीजन अलग कर दो, ये कर दो। क्या एक फिक्स रेशियो है क्या इनमें कि कैल्शियम कार्बोनेट में एक एटम कैल्शियम का, एक कार्बन का, तीन ऑक्सीजन के फिक्स होगा क्या? तो ये आपका कंपाउंड कहलाता है, यौगिक। अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि आप लोगों ने हल्दी में थोड़ा सा नमक मिला दिया तो क्या ये आपका मिश्रण है क्या? बिल्कुल मिश्रण है। अलग कर सकते हो, हल्दी को नमक को अलग कर सकते हो, और कोई फिक्स रेशो नहीं है कि भैया 100 ग्राम हल्दी में 10 ग्राम नमक ही मिलेगा, कोई फिक्स ये भी नहीं है। फिर क्या करें यार ना, आप लोग है ना इसको अलग भी कर सकते हो। तो मिश्रण की बात समझ में आ गई, मिश्रण क्या होता है। और हाँ देखो कैल्शियम कार्बोनेट में क्या होगा, जैसे कैल्शियम की जो विशेषता होगी वो नहीं रहेगी। जैसे मान लो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बना एच टू ओ, तो ये जो पानी है ना इसकी विशेषता अलग ही होती है, ऑक्सीजन जैसी नहीं होती है, हाइड्रोजन जैसी नहीं होती है। लेकिन जब आप हल्दी और नमक को ऐसे मान लो इसके मिश्रण को जब खाओगे ना तो आपको खारा भी लगेगा, नमक वाले गुण भी आएंगे, हल्दी वाले गुण भी आएंगे। तो मिश्रण के घटक अपने गुणों को बरकरार रखते हैं क्या? बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। मिश्रण विभिन्न पदार्थों के हो सकते हैं क्या? हाँ विभिन्न पदार्थों के हो सकते हैं। ऐसे थोड़ी हल्दी में हल्दी मिलेगी, हल्दी में चीनी वगैरह कुछ मिला लो, बिल्कुल सही बात है यार, सही बात है। It is separated by physical method, क्या ये भौतिक विधि से अलग हो सकता है क्या? भौतिक विधि का मतलब है बिना किसी केमिकल रिएक्शन के अलग कर सकते हो क्या? बिल्कुल। जैसे मान लो आपने पानी में पत्थर मिला दिए, छान लो, पत्थर अलग हो जाएंगे, पानी अलग हो जाएगा, तो ये भी आप लोगों का सही स्टेटमेंट है। Option number D, its composition is fix. नहीं यार ये जरूर नहीं है इसका कंपोजिशन फिक्स ही होगा कि 100 ग्राम हल्दी में 20 ग्राम ही नमक होगा, ऐसे कुछ करके नहीं। तो ये स्टेटमेंट आप लोगों का गलत है, गलत ही आप लोगों को चुनना था।